नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। गॉलिश पतापल रबद करने से visitor कなた का स स्थक्राइब जए उत्राइब को सैंके एंद ** कर दो कर दो कर दो इतना प्यारा बच्चा है इसके बाए गाल पर सुन्दर सा काला पीले ये देखो हुजूर मुबारक हो लड़का हुआ है इसको देखने का हम में सास नहीं ले जो इसे हमारी आखों से दूर इसी वक्त बाहर तो बहुत जो रोकी बारिश हो रही है हुजूर हाँ शायद आजा आसमान भी रो रहा है अपने खानदान की इज़त की खातिर हमें हमारे आसमों को अपनी आखों में ही रोकना होगा ले जाओ इसे किसी जंगल में फेक दो मैं बेशा रहूं हुजूर संसार में अपना कोई नहीं है आप आगया दे तो इसे अपना बेटा बना के पाल ले तुम्हे ये गाउं छोड़ना होगा हम ये गाउं के नहीं मालकीन दो-चार महने से यहां आये हुए हैं हम इका लेके बहुत दूर चली जाए तुम हमें पैचानती हो नहीं कभी आमना सामना हो भी जाए तो नहीं पैचानूंगी बस आप इका दे दो हमको ठीक है ये लो ये दस हजार रुपे और है लो ठेरो ये बच्चा तुम्हे कहा मिला ये हमरी आउलाद है हुजूर ठीक है जाओ अरे तेरी शादी वो भी पठान की लॉंडिया से लॉंडिया बोलता है लॉंडिया बोलता है तुम्हें शरम ने आती अरे तुम्हारी भावी जाएम होने वाली है वो अरे वाव अर्वी ऐसा जमतकार कैसे हो गया है वो ऐसा हो गया मिया जब मिया भी वी राजी तो क्या करेंगा वो पठान खाजी जांता ही मिया क्या हुआ क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है कि शिकायत कर रहे थी किसी क्रिश्चन डाक्टर नी को फोन करके बुलवाया और बेहोश हो गई है मत परिशान नहों उदास से दुआ करो सब की खुझा आए है हाए डाक्टर नी साब हाए रहा है राज़ साब यह है रहा है रहा है धाले पहले बतली हुए फिर बेहोश हो गई है तुन चुप रहो हो ना इनाज़ तो मेरे बच्ची है है क्या हुआ है अपनिन्टॉनिटॉन। तुम बात बनने वाला है ये मेरे बीबी है रिपयाला। पिष्थाए नहीं किलाएगा। नहीं बात करें हो? ये तो जहर खाने का मुकाम है। तुम्हे मालूम है ये लड़की कमारी है, शेर अली को मैं जिन्दा नहीं छूलूँगा, उसी ने मेरे मूँ पर कालिक लगाई है, कहा है मेरे बंदूख, बंदूख, मिस्टर खान, ये जान लेने का टाइम है, ये तो इसस बताने का टाइम है, उस लड़के को दून का रहे तो वो भी पूरी कर लो, हज़रत, पने एक बात याद रखो, हमें तो लेला को भूल चुके हैं, उसकी महबत को दिल से निकाल को फेक चुके हैं, ने, मैं तो, मैं तो तुमसे माफी मांगने आया हूँ, ये लो बेटा, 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 नकोबनो जी, हमें लेला का भाई ने, मैं पनी, लेला का शोहर बनाना चाहता हूँ, दामादी तो बेटा होता है, ना, तो सादी का ख़र्चा कौन देना, जा ख़र्चा, कोन देना, मैं दूगा, पिल्कुल जा दूगा, लेकिन मैं तो शराबी हूँ तुम शराबी हो यह तुम कभाबी हो लेकिन तुम मेरे हो फुलुका बुलदस्ता कौन लेकर आए शेर अली भाईया तुम्हारे इन भाईया का ससरह है यह अपना काड़ा समालो और यह हमें दे दो और देखो दूला भाई को साथ में लेकर कुवा आना वाद भूलना अच्छा भाईजर अब हम चलते हैं बहुत काड़ा बाटना है खुदाहफिस आना जरूर्ष अरे सुनू वो जी जाए जी तो आज लंडन जाने वाले हैं ना जी वो कल जा चुके हैं और आपको तो इतनी फुर्सत नहीं है कि आप उन्हें छोड़ने भी जाए सॉरी मैं बिल्कित भूल गया जी लेकिन भैन तो भाई को नहीं भूली ना पॉरन ख़बर लेकर चली आए क्या बात है कल पॉरनीमा और आंटी दोनों सिम्भला से आ चुके और मैं वहीं जाने अरे सुनो पॉरनीमा से कहना के ठाकुर साब की ख़बर सुनके मुझे बहुत अफस्स हुआ ओके वक्त हर गम को मिटा देता है और जिंदगी का कार्मा बरता ही रहता है तुम्हें सब कुछ भूलकर फिर से नई जिंदगी शुरू करनी है मैं तुम्हारी शादी जल्द से जल्द कर देना चाहती हो नहीं मा नहीं मैं किसी को दोका देना नहीं चाहती दुनिया ने तुम्हें क्या दिया पतनामी, रस्वाई, उस पर मैंने परदा डाल दिया है सिर्फ तुम्हारी जिन्दगी और खांदान की इज़त के लिए अब अगर तुम मेरे बताई हुए रास्ते पर न चली तो मैं अपनी जान दे दूगी ऐसे न कहो मा, ऐसे न कहो जो कहा है करके दिखा दूगी अब मैं और ज्यादा बरदाश्ट नहीं कर सकती मेरा सब कुछ लुट चुका है सिर्फ तुम्हारे बाप दादा की इज़त का भरम बाकी है वो भी अगर तुम खामोश रहकर नहीं बचा सकती तो मेरा जीना मौत से बत्तर है ये इज़त इसी तरह बच सकती है कि तुम शादी कर लो बेटे मैं तुम्हारे पसंद के लड़के ही से तुम्हारी शादी करूँगी मुझे किसी को पसंद नहीं करना मा इस लाश को दुलन बनाकर जहां भेजना चाहो भेज दो मेरी बेटी मेरी बच्ची दोहात सब ठीक हो जाएगा बेटी सब ठीक हो जाएगा पूनम का चांद भी फीका है मेरी पूर्णी मा के सामने आप यह शरारत नीलू की है उसने हम सब को कसम दी थी के सबहागराज से पहले तुम्हें पता नहीं चलना चाहिए कि किस के अंधेरे में तुम रोशनी बन कर जा रही हो ऐसा मजाग उसे नहीं करना चाहिए था नाराज हो गई पूनम तुम्हें पाने के लिए मैं आज तक तड़पता रहा वक्त में कई बार मायूस किया लेकिन टूपते दिल को मैंने हर लमा सहरा दिया पर मैं ढूपके विजे जानता हूं पूनम क्या जानते हो ठाकुर साब की मौत का गम मेरे मा था पिता का जब एक्सिडेंट हुआ तो पागलों की तरह महीनों में चीखता रहा चिलाता रहा तुम्हें भी वही सब मौठाना पड़ा पिताजी की मौत की बारे में नहीं क्या रही थी विजे मैं तो तुम्हें हमेशा यात करती थी है न मैं भी तुम्हारी जुदाई के गम में तिन राट तुबा रहता था तुम मिल गई करार आ गया पहले मेरी बात तो सुननी जी ना आई आज के राट जैनम न तुम कुछ गिला करोगी न मैं कुछ शिक्वा करूँगा चीवन भर तुम बोलती रहना और मैं सुनता रहोगा नहीं नहीं आज सुन लिजिए कल मैं कुछ न कह सकूँ लिए यह बच्चा किसका रो रहा है तुम्हारा आप कहना क्या चाते हैं तुम परेशान हो गई अरे बच्चा तुम्हारा नि मेरा है तुम्हारा? हाँ तकदीर का तमाश है पुनम शादी आज हुई लेकिन बाप मैं तीन मेहने पहले ही बन गया अपने बच्चे को मैंने डैम पर रखा हुआ था सिर्फ एक आया पाल रही थी उसके इलावा इस बात का किसी को कुछ नहीं मालूम मैं मुन्ने को लेकर आता हूँ तुम भी अपने बेटे को देख लू डाम डाम पाल बस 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 अई मावा लव इस यह रही तुम्हारी मापी पुनम देखो इसके चहरे पर कितना खुब्सूरत निशान है अरे ये क्या है आरत तुम अम्ता का सागर होती है पोनम तुम मा कहने से बुरा मान गई ये तो मेरे लिए बहुत बाग्यवान है इसके आते ही तुम मुझे मिल गई ये ये आपको कहा से मिला बरसाथ की तूफानी रात थी मैं मीटिए टेंड करके रामगड से लोट रहा था के मुझे पुम मा मुझे जार ये इन मुझे ऑ्को ऑ्को ऑको ऑ्को हूँ करी बिदे जितने भी गाउं थे मैंने हर जगा जाकर लोगों से पूछा लेकिन इससे कोई पैचानता है नहीं था फिर पुलिस की इजादत से मैं इसे घर ले आया पुनम हमारी लावा इसका कोई भी नहीं और मैं चाहूंगा कि दुनिया इसे हमारा बेटा समझे और इसे असलियत का कभी पता न चले कभी नहीं चलेगा भगवान की मर्जी न होती तो वो इसे क्यों वापिस भेजता तुम खामोश रहोगे मैं चुप रहोंगी कैसे जान बिलकुल ठीक हूँ आज इतने जल्दी कैसे आ गए अरवे तुम्हारी याज साता ही हम दोड़ते दोड़ते आ गए सब जूट जूटा अरे राजन बेटे तुम्हारी मम्मी मेरे प्यार को जूटा सबशती है जूटा मैंने अभी बतातों मैं इसे कितना प्यार कर रहे हो आचार का मसारा मुँमें लग जाएगा आचार ये क्यों खा रहे है बुद्धू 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 अरे कबाल हो गया अरे राजन बेटे तेरे साथ खेल ले वाला अरे बाई बाई लड़ते नहीं बहुत बुरी बात है बहुत बुरी बात है अरे बाई ये ना बड़ा दे दो उसे आओ ये ट्रेन तो यहीं गोल-गोल खुमती है हम तो आर लिए घोड़ा बनते है आओ बेटो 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 ही कितनी बार मैं तुम्हें कह चुकी हूं इस मनुस को घर मतलाए करो ये ट्रेन देखकर तुम्हें क्या हो जाता है बैठती भी नहीं और खिलाओना लो तो ऐसे बरताओ करती हो बात क्या है हर बात का जवाब देना ज़रूरी है क्या आओ राजन बेटे अब एक अच्छा खिलाओना लेते हैं आओ अच्छा बेटे तुम बड़े वे तुम्हें बुड़े हो गया अभी तुम्हारी जवामर्दी का इम्तियान हुआ जाता है तैयारो मकाबले के लिए राजन बेटे अमन तुमसे छोटा है छोटे को छोटा ही रहना चाहिए ऐसे ही होगा पापा गुड़ देखो बच्चो तुम्हारी प्यारी ममी अपने दिल के तुकड़ों का इंतिजार उस किनारे पर कर रही है उनके कदमों में साइकल और मोटरसाइकल पड़िये वहां जो भी पहले पहुंचेगा वह मोटरसाइकल पर अपनी ममी को बिठा कर यहां तक लाएगा और इनाम में मोटरसाइकल उसकी और हारने वाले को सिर्फ साइकल भाईया को साइकल चलाकर यहाँ पर आने में बड़ी तकलीफ होगी साइकल मैं नहीं चलाओंगा छोटे साइकल तो तुम चलाओगे और वैसे भी घोड़ सवारी में तुम मेरे सामने अच्छा हो अरे भाई कहकर नहीं करके दिखाओ अरे वाई टो टूर गम प्रो अरी अर्यख क्या अर्भाईया वाईया बजया चलाओगे ए को वाईया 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 कि और और व थे पाव बुद से अ कि अंस्ट भाएब बशन थाएब इसी कुचले यो गावे चाई! कि हुच मारे को अचाह रए स्धी मारे को हो चोटा भाई जीता है रूझ तो नहीं बड़े भाय का दिल बड़ा होना चाहिए चलो-चलोशाबआज चली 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 देख चली फूट अरे, राजन हार गया? एक बेटा हारा है, दूसरा तो जीता है हाँ, हाँ, क्यों नहीं? अरे, वो देखिए लवले, लवले लवले, अरे, ये क्या? बेटे, बीए स्पोर्ट ने डाड़ी, मुझे ये खटारा नहीं जाएँ, मुझे तो ये मोडर बाइक चाहिए ने बेटे, ये तो अमन ने जीता है ना? मैं कुछ नहीं जानता, मुझे तो ये ही मोडर बाइक चाहिए आपकी बहिमानी के बावजूद मैं इसे जीता हूँ, मैं इसे हरकेस नहीं दूँगा अबेट चाल बेटे, हम तुमे कल दूसरी ले देंगे मा, मुझे आज, अभी और इसी वक्त ये मोडर बाइक चाहिए बड़ा जिद्धी है मेरा बेटा भी है आमन बेटे, बड़े भाईया की जिद्ध पूरी करो प्लीज डैड, आप हमेशा भाईया का साथ देते हैं बेटा, हम तुमे कल इसी तरह की दूसरी मोडर सैकल ले देंगे अपने डैडी का कहना मान लो ठीक है मानन, लेकिन ये इनसाफ नहीं है भाईया हमेशा मेरा हक मानने के चक्कर में रहते हैं देगा पूपा, जलता है, जलता है देखो बेटा, तुम दोनों का इस तरह लड़ना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं लोग देखेंगे तो क्या कहेंगे इन्हें समझाएए ना, डाडी ने हमेशा ने दूसरों का हक मानना सिखा है दुनिया ने नहीं जगड़ा भाईसी और घुसा बाप पर अरे बेटे, कल तुझे नहीं मोड सेकल मिल जाएगी ना सुन छोटे, वो किशोर गुमार का गाना याद है जलने वाले जला करे, किसमत हमारे साथ